पाठ तेरह, कैसे हुआ अधिकार? प्राचीन काल की बात है। दानवों और देवताओं में अत्यंत शत्रुता थी। सत्ता के अधिकार के लिए दानव देवताओं पर प्रायः आक्रमण कर युद्ध कर देते थे। देवता बहुत ही शांतिपूर्ण स्वभाव के थे, जबकि दानव झगड़ालू। देवता बहुत बुद्धिमान थे, उन्हें लड़ना झगड़ना अच्छा नहीं लगता था। उनके सामने अगर कोई समस्या आ जाती तो वे उसे आपस में मिलजुल कर सुलझा लेते थे। दानव मूर्ख थे, उनके सामने कोई समस्या होती तो वे लड़ने झगड़ने लगते। वैसे तो देवता अपनी बुद्धि के प्रयोग से जीत जाते थे, परंतु उन्हें लड़ना झगड़ना अच्छा नहीं लगता था। दानव यदि युद्ध में हार जाते तो चैन से नहीं बैठते थे। वे दोबारा युद्ध करने की योजना बनाने लगते। रोज रोज के युद्ध से परेशान होकर देवता विष्णु जी के पास गए और बोले, भगवन, हम रोज रोज के युद्ध से परेशान हो गए हैं। हमें गृह युद्ध खत्म करने का कोई उपाय बताइए। विष्णु जी बोले, ठीक है, आप चिंता मत कीजिए, मैं गृह युद्ध समाप्त करने का कोई उपाय सोचता हूँ। अगले दिन विष्णु जी ने दानवों को बुलाया और पूछा, आप लोग देवताओं के ऊपर आक्रमण क्यों करते हैं? दानव बोले, भगवान, स्वर्ग पर हमारा अधिकार है, देवताओं का नहीं। आप देवताओं से कहिए कि वे स्वर्ग छोड़कर चले जाएँ। दानवों की बात सुनकर विष्णु जी मुस्कुराने लगे। बोले, देखो, स्वर्ग पर किसका अधिकार होगा इसका निर्णय एक प्रतियोगिता द्वारा किया जाएगा। जो भी यह प्रतियोगिता जीतेगा उसी का स्वर्ग पर अधिकार होगा। देवता और दानव प्रतियोगिता के लिए खुशी-खुशी तैयार हो गए। कुछ दिन पश्चात विष्णु जी ने एक प्रतियोगिता का आयोजन किया। फिर दोनों पक्षों के प्रतिनिधियों से कहा, इस प्रतियोगिता की दो शर्तें हैं। पहली शर्त के अनुसार आप लोगों को बिना हाथ मोड़े ही भोजन करना होगा। दूसरी शर्त के अनुसार भोजन का स्थान अलग-अलग होगा। प्रतियोगिता आरंभ हुई। देवताओं और दानवों को भोजन करने के लिए अलग-अलग स्थानों पर बैठाया गया। देवता तुरंत समझ गए कि उन्हें क्या करना है। वे आमने-सामने बैठ गए और एक दूसरे को भोजन खिलाने लगे। उन्हें हाथ मोड़ने की आवश्यकता ही नहीं हुई। उन्होंने आनंद पूर्वक भोजन किया। दूसरी ओर दानवों को कुछ समझ नहीं आया। वे इधर-उधर देखते रहे, फिर थालियों में मुंह डालकर भोजन करने लगे, जिसके परिणाम स्वरूप उनके वस्त्र और मुंह गंदे हो गए। उनका भोजन भी इधर-उधर फैल गया। दानवों को अपनी गलती समझ में आ गई थी। वे निराश हो गए और उस दिन से सदा के लिए देवताओं का स्वर्ग पर अधिकार हो गया।